जैन साथियों अब तक आपने सुरा होगा इंसानों को प्यार की इजाज़त नहीं लेकिन योगी राज में पक्षियों को भी प्यार की इजाज़त नहीं मैं बात कर रहा हूँ आरिफ और सारस की सारस उत्तर प्रदेश का राज्य पक्षी जो एक साल पहले खायल अवस्था में गंभीर अवस्था में आरिफ को मिलता है आरिफ उसकी सेवा करता है और वो पक्षी वो बेजुबान पक्षी आरिफ से प्यार करने लगता है उसी की ठाली में खाना खाता है उसी के साथ उड़कर बाजार में जाता है खुला रहता है फिर भी उसी के घर के आसपास रहता है उसके घर में रहता है लेकिन जब ये पता चलता है योगी सरकार को जब उत्तरप्रदेश के पूर मुख्य मंत्री अखले से आदोजी उसके घर पे जाते है उसके बाद आरिफ को नोटिस मिलती है उस पर मुकदमा दर्ज हो जाता है साहद उस बेजुबान पक्षी को ये नहीं मालूम कि भारती जनता पार्टी के राज में नफरत की तो इजाज़त है मुखबत की इजाज़त है ऐसे काम करके आप क्या संदेश देना चाहते है हिंदू धर्म भारत की विराठ संस्कृती जो वसुदेव कुटमुकम की बात करती है पूरे विस्व को अपना परिवार मानती है अरे यहां तो आप एक पक्षी की सेवा की अजाज़त नहीं दे रहें ऐसे पापों का ऐसे गुनाहों का ऐसे कामों का इश्वर की अदालत में कैसे हम लोग जवाब देंगे यह हमें जरूर सोचना चाहिए चैहन